सस्क्राइब कर लीजे हमारा यूटूब चैनल दफ्रंट और बेल आइकन दबा कर नोटिफिकेशन जरूर लीजे देश के प्रधान मंत्री का दिमाग बहुत जर्खेज है जर्खेज से हमारी मुराद उपजाओ बहुत ही आइडियाज आते हैं भारत में मुझे याद नहीं आता कि कोई प्रधान मंत्री इतने ज़्यादा आइडियाज रखता हो अगर पांच साल का कारिकाल और उसके बाद लगभग 102 दिन का और कारिकाल सब ले लें तो आप पाएंगे कि हर हफ़ते एक नई योजना एक नई आइडिया और एक नई विचार भारत को मिला है और शायद ये सोचने की वज़े से ही होता होगा तो मैं ये मान सकता हूँ कि मोदी जी का दिमाग बहुत ही उपजाओ और बहुत ही सकारात्मक सोचने वाला है क्योंकि जो इतना सोचता होगा सकारात्मक ही सोचता होगा नकारात्मक इतनी ज़्यादा सोच नहीं हो सकती जाहिरे इसमें बहुत सारी योजनाएं आई अब एक ताजा योजना देखिए भारत के संसद ने एक एक्ट पास किया जो कि मोटर वैकल सेक्ट 2019 है बहुत ही स्ट्रिंजेंट लॉज इसमें आए है जो प्रोविजन्स हैं वो बेहद स्ट्रिंजेंट है नतीज़ा ये हुआ कि आप हर चोराहे पे इस समय बहशत है गाड़ी वानों पे पेट्रोल पंप पे बड़ी लाइने लगी हुई है पेट्रोल पंप के अलामा आटियो आफिस चले जाएए जो घूस का रेट पांसो रुपए होता था ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने का या एक हजार होता था आज वो आठ हजार है अभी मैं दो दिन पहले गया तो हमने देखा कि इस थितियां बिल्कुल बदली हुई है कानून आता है सक्त होता है तो रेट भी बढ़ जाते है करप्शन के और जाहिर है क्योंकि उनको मैनत ज्यादा करनी पड़ती है करप्ट सिस्टम को भी मैनत करती है तो उत्ता तो मौवजा लेगा ही लेगा ना अब देखिए इसमें हुआ क्या है अगर आपने बिना हैलमेट के गाड़ी चलाई तो हजार रुपया आपको देना पड़ेगा अगर आपके पास पॉल्यूशन नहीं है तो हजार रुपया देना पड़ेगा अगर आपने अम्बुलेंस को के लिए रास्ता नहीं छोड़ा तो दस हजार देना पड़ेगा अब जरा गोर कीजिए ambulance के लिए रास्ता ना छोड़ने का ये ऐसास कैसे होगा क्योंकि ambulance पीछे है रास्ता छोड़ने के लिए हमें दोनों तरफ से रास्ता मिले तभी तो छोड़ेंगे तो क्या ये wisdom जो ambulance इस्तेमाल कर रहा है उसके complaint पे अधारित होगा या सामने जो सिपाही डंडा लेके खड़ा है वो डिसाइड करेगा कि आपने ambulance को रास्ता नहीं दिया अगर दोनों इस स्थितियों में आप सोचिए अगर एक कमजोर सा आदमी है और पुलिस वाले देखेंगे कि कितना कमजोर है कारवाला भी कमजोर होता है आजकल तो वो धीरे से उसको किनारे करके कहेंगे ambulance को रास्ता नहीं दिया दस हजार अब दस हजार की रकम या तो वो दे या फिर पांच हजार में समझाओता करें और लगभग यही हो रहा है मैंने बताया आपको कि भारत में आर्टी ओ दफ्तर में इस समय चले जाएए आपके काम करवाने का रेट दसकुना कर दिया गया है अगर आप फर्ज कीजिए एक स्कूटा रखे हैं युवा माबाप हैं एक बच्चे को जो पांच साल आट साल का है बगल के स्कूल में सुबह छोड़ने जा रहे हैं और जल्दी थी तो लिहाज़ा आपने पेपर्स नहीं रखे या गफलत में पॉलूशन सर्टिफिकट ल क्या ही आपको लगता है कि सही बिलकुल सही था कि कानून इस देश में सख्त होना चाहिए क्योंकि हम आदतन कानून का निरादर करते हैं हम आदतन कानून का पालन नहीं करते हैं लियाज़ा ऐसे समाज के लिए सख्त कानून का ही शायद भय हो क्योंकि नहतिकता का भय होता नहीं है कानून के आदतान हम अवहिलना करते हैं तो सक्त बनाया जाए इसमें कोई दो रहा है नहीं है लेकिन अब इसका दूसरा पहलू क्या और ये बिल्कुल सही है कि जब आप अख़वारों में ये खबरें पढ़ते हैं आप हमारे चैनल पर ये अक्सर देखते हैं कि एक बूढ़े दमपत थी सुबह पांच बजे मॉर्निंग वाक के लिए सुबह पांच बजे वाक के लिए जा रहे थे और एक रईसजादा की लंबी कार बेतहाशा स्पीड से आके तकरा गई और जब रईसजादा गिरता पढ़ता निकला तो वो शराब पिये था क्योंकि वो क्या करेंगे आप वो बूढ़े दमपती चले गए आपको याद होगा कि फिल्म के एक बहुत बड़े स्टार नशे में होटल से निकले और उन्होंने पांच यूपी के मजदूरों को यूपी और बिहार के थे उन मजदूरों को कुचल दिया ये किसा आपको याद होगा वो भी नशे में थे लिए खेर अदालत में क्या किया आप जानते हैं ये इस थितिया है तो बिल्कुल सही था ये कानून लाना और साधवाद है केंद्र सरकार को कि इतना सख्त कानून लाई है ये भी उतना ही सही है कि अगर उल्टी दिशा के मैं कोई से कोई या रहा है ग बिना लाइसंस के गाड़ी चलाना बाप द्वारा बेटे कुछ आभी दे देना और 17 साल का बेटा लफंगे की तरह गाड़ी चलाता रहे बिना लाइसंस के तो इस पर सकती होनी चाहिए और यही वज़ा है कि इन कानूनों को नहीं बतला गया है लेकिन राज्ज सरकारों को कुछ पावर दिये गए और उसी पावर के तहट पहली बार देश में गुजरात की सरकार ने ये सारा जितना भी कानून था छोटे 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 जो कमपाउंडेबल दोश है इस एक्ट में जैसे की हेलमेट ना लगाना पॉलिउशन करना जिस पे एक एक हजार का फाइन था उसको घटा के सो सो रुप्या कर दिया है गुजरात सरकार इसमें टॉर्च बेरर है पहली सरकार है जिसने केंदर के इस तरह के जो गहर बतलब ये जो प्रॉविजन्स थे ये बिलकुल मेरे ख्याल से इसमें दिवाग का अप्लिकेशन नहीं हुआ वरना इतने स्ट्रिंजेंट नहीं रखे गए होते अगर हेलमेट नहीं लगाया है तो उसकी सजा 1000 रुपे करना ये कहीं से मुनासिब नहीं था या पॉलिशन भूल गया है तो उसके लिए 1000 रखना ये मेरे ख्याल से कहीं से भी मुनासिब नहीं था नतीजह ये हुआ कि गुजरात सरकार ने इसको सब को 90% कम कर दिया कानून में दो प्रावधान है एक compoundable जो crimes है इसमें provisions है उसमें किंद सरकार बदल सकती है गुजरात का देखने के बाद अब कम से कम छे राज्जें छे राज्जे ऐसा सोच रहे हैं कि किंद सरकार के इस कानून को dilute किया जाए और हलके दोशों में जो fine है उसकी कीमत जो है बहुत भला काम करेंगी राज सरकारे मुझे नहीं मालूम यूपी में लेकिन अभी हाल का किस्सा है कि गाजियाबाद में और दिल्ली में भी घटना हुई है एक स्कूटर वाले पे 25,000 का जर्माना लगा क्या-क्या जोड के पुलिस वालों ने उस पर लगा दिया 25,000 का उ जर्माना कहां से भरेंगे कई बार आप जब कानून बनाते हैं तो दूर दरिश्टा आपकी गायब हो जाती है एक और देखिये सरकार का सरकार ने एक और किया प्लास्टिक का और आप विस्व मंचों से मोदी जिन अभी दो दिन पहले कहा कि दो अक्टूबर से भारत प्ल जो बिखते हैं तमाम अमूल मदर डेरी जो सरकारी तो का अपरेटिव संस्था हैं उनके दूद के पैकेट आते हैं जो सिंगिल यूस प्लास्टिक होता है फाडो और फेको क्या आपने कोई वैकल्पिक व्यवस्था की है कि 5 पैसे का ये प्लास्टिक जो है ये इसका वैकल्पिक व्यवस्था क्या है क्या करोणों पैकेट रोज बनाने के फैक्ट्रियां आ गई हैं आपके पास सिर्फ 23 दिन हाथ में हैं दो अक्टूबर को आपको फ्री करने का वादा किया है क्या ये संभव है अब हो क्या रहा है कि पी एमो को खुश करने के लिए प्राइम मिनिस्टर आफिस खुश हो जाए कुछ उत्साही अपसर राजी सरकारों के रेस्टोरेंट में जा रहे हैं और रेस्टोरेंट में जाके वहाँ पे प्लास्टिक का पैकेट और उसके बाद उसके मालिक को गिरफ्तार कर दे रहें ये इस्थिती है और इस इस्थिती का सीधा मतलब है कि फिर वही जनता को जेलना पड़ेगा एक अदूर दर्शी योजना आप बना लेते हैं प्लास्टिक फ्री करना बहुत अच्छी बात है लेकिन आपके पास विकल्प कौन सा है एक गरीब आदमी धनिया लेने दस रूपए का गया है पांच पैसे का एक पैकेट पांच पैसे का पैकेट में उसको दुकानदार दे देता है अब वो क्या करेगा अब या तो घर से वो जोला लेके जाए हर काम के लिए तो इसमें विकल्प आपको क्या उसी पांच पैसे का उसी तरह का आपने देखा होगा चाय प्लास्टिक में ले जाते हैं आपने कोई क्या विकल्प निकाला है जो पांच पैसे का ऐसा थैला हो अगर आपने ये नहीं किया है तो ये आदेश जो सरकार इस समय अभी यूपी गवर्मेंट का नया आदेश आया है इसी को लेकि ताकि मोदी जी की सरकार खुश हो जाए और उन्होंने अभी तक देश में डिफाइन नहीं हुआ है कि सिंगिल यूज प्लास्टिक की कटेगरी क्या क्या होगी सरकार के अफसर परिशान है क्योंकि इसकी परिभाषा आपने नहीं की है कि सिंगिल यूज प्लास्टिक में वो पानी का बोता लाहे का नहीं करोणों के रूप जो करोणों बिखता है कुल ये व्यापार डायरेक्टली इंडायरेक्टली प्लास्टिक इंडस्ट्री का साड़े साथ लाग करोणों रुपए का है क्या आपने उसके किसकी वेकलपिक व्यवस्था की है लेकिन पूरा जो झेलना पढ़ रहा है वो सामाने नागरिक को छोटे छोटे दुकानदारों को ये झेलना का पुलिस आके डंडे फटकार रही है उनसे दो सर रुपया ले जा रही है क्या इस तरह की योजनाई इस देश में बनेगी और बनेगी तो क्या उसकी उपादेता रह जाएगी फिर आपके उस जरखेज दिमाग से जो योजनाई निकलती है उस पे जनता को कितना बिस्वास रहेगा मेरे खाल से आज के लिए इतना ही सस्क्राइब कर लीजे हमारा यूटूब चैनल दफ्रंट और बेल आइकन दबा कर नोटिफिकेशन जरूर लीजे